इस लेक्चर के अंदर हम flask को यूज़ करने वाले हैं। flask क्या है? ये पानी पीने वाली flask या वो गमले के अंदर फूल लगाने वाली flask नहीं है जो वाटर के साथ हम लगाते हैं। ये flask एक python का वर्क फ्लो है या लाइब्रेरी आप कह लें, जिससे आप एप्लीकेशन डेवलप करते हैं। पिछले दिनों में हमने स्ट्रीमलिट के ऊपर काम करना स्टार्ट किया और स्ट्रीमलिट के थ्रू हमने बेशुमार ऐप्स बनाई। एक अंदाजे के मुताबिक हमने मोर देन 14 या 15 प्रोजेक्ट्स ऐप बनाई हैं, जो सारे के सारे कोड्स आपको मैंने अवेलेबल भी दिए। इसके अलावा आपको जो टास्क दिए जाते थे अगर उनको मिलाया जाए तो आपके पास 20 प्लस प्रोजेक्ट्स ऑलरेडी मौजूद हैं। अब flask को आज हम स्टार्ट करेंगे और flask के flask को यूज़ करते हुए डिफरेंट किस्म की ऐप्स बनाएंगे। तीन मेजर लाइब्रेरीज हैं जो वेब ऐप्स के लिए बहुत प्रोफेशनली यूज़ की जाती हैं। एक का नाम है flask, सेकंड का नाम है फास्ट एपीआई, थर्ड का नाम है जेंगो। स्ट्रीमलिट जो है बेसिकली ये भी वेब ऐप बनाने के लिए यूज़ होती है, लेकिन ये थोड़ा सा वो कहते हैं ना बच्चों के लिए, और कस्टमाइजेशन इसमें कम है and there are many things जो इसके अंदर हम यूज़ नहीं करते। सो स्ट्रीमलिट एक साइड पे अगर कर दी जाए, Flask, Django and fast API ये तीन ऐसे वेब फ्रेमवर्क हैं जिनको आप यूज़ करके python बेस्ड एप्लीकेशंस बना सकते हैं, वेब एप्लीकेशन, और या आप अपनी वेबसाइट पे बना सकते हैं। तो जब भी हम वेबसाइट की बात करते हैं वो वेब एप्लीकेशन या वो वेबसाइट किसी चीज़ को व्यू करने का नाम होता है। सो एट द एंड अगर आप किसी चीज़ को व्यू कर रहे हैं या आप किसी चीज़ को वहाँ पे पेस्ट करके उससे कोई काम ले रहे हैं जिसके पीछे python की प्रोसेसिंग चाहिए, these are called web applications. अब इन तीनों लाइब्रेरीज़ को बारी बारी हम देखेंगे कि कौन सी ज़रूरी है और कौन सी अहम है, किसके अंदर लाइट काम किया जाता है, किसके अंदर आप बहुत हैवी काम कर सकते हैं, and which are the things which are important for you to learn as a beginner या as an advance level Flask developer. अब flask के साथ हम क्या क्या कर सकते हैं पहले हम उसको देखेंगे, फिर हम जेंगो और फास्ट एपीआई का मुवाजना करके देखेंगे कि किस तरीके से हमारे पास यूज़ होती है। स्क्रीन आपके सामने हाजिर है। इस स्क्रीन के अंदर आप देख सकते हैं कि जनाबे वाला गूगल हमारे पास ओपन पड़ा हुआ है। यहाँ पे मैं लिखता हूँ flask और साथ में मैं लिखता हूँ python, क्योंकि अकेला flask लिखूंगा तो it will it won't show me Flask की ऐप। ये आपके पास flask एक बेसिकली पैलेट प्रोजेक्ट्स डॉट कॉम वालों की एक uh, ये बेसिकली लाइब्रेरी है, और अगर मैं इस पर क्लिक करूँ यू विल सी कि हमारे पास एक flask की वेबसाइट ओपन हो जाएगी। जैसे ये हमारे पास वेबसाइट ओपन होती है, इसके ऊपर हम देखेंगे कि किस तरीके से कौन-कौन सी चीज़ें जो हैं हम दे, आ, समझ सकते हैं। मैं इसको थोड़ा सा जूम इन करता हूँ। यहाँ पे आप चेक करें तो ये वेलकम टू flask डॉक्यूमेंटेशन की बात करें, इसमें आप सबसे पहले इंस्टॉलेशन के ऊपर काम करते हैं, फिर क्विक स्टार्ट है and there is also a detail tutorial. मैं यहाँ पे क्लिक करता हूँ तो ये ट्यूटोरियल ओपन हो जाएंगे। That shows how to create a small but complete application with Flask. अच्छा, common patterns are described in the patterns for Flask section. The rest of the code describe the each component Flask in detail with a full reference in API section. तो आपके पास डिफरेंट किस्म के यहाँ पे सेक्शंस मौजूद हैं।
इंस्टॉलेशन से लेके आगे तक आप मिनिमम के मिनिमल किस्म की एप्लीकेशन इससे बना सकते हैं, ठीक है। सो flask जो है बेसिकली लाइट वर्जन है, आप इसके ऊपर बहुत ही ईजीली ऐप्स बना सकते हैं जैसे आपने स्ट्रीमलिट के ऊपर बनाई है। इसको इंस्टॉल कैसे करना है और कौन-कौन से तरीकाकार मौजूद हैं इसके बारे में हम बात करेंगे। यहाँ पे जो तरीकाकार बताया गया है वो python वर्जन के साथ बताया गया और python पे अगर हम क्लिक करें, इंस्टॉलेशन पे बेसिकली अगर हम क्लिक करें then we will look into it. मैंने इंस्टॉलेशन पे क्लिक किया एंड now you will see कि हमारे पास बेबहा डिपेंडेंसीज इसकी ज़रूरी हैं, जिसमें रेक्सज्यूग है, जिंजा है और हमारे पास मार्कअप सेफ है, इट्स डेंजरस है, क्लिक है, ब्लिंकर है, सिग्नल्स हैं, then there are many other things, ठीक है। ऑप्शनल डिपेंडेंसीज में हमारे पास डॉट एनवायरनमेंट है एंड वॉच डॉग है। वॉच डॉग बेसिकली ज़्यादातर यूज़ होती है जब आप मैकबुक के ऊपर ऐप्स को रन करते हैं और ये वॉच डॉग आपकी स्पीड को इंक्रीज़ कर देती है। देन हमारे पास वर्चुअल एनवायरनमेंट बनाने का तरीका है जो यहाँ पे वेबसाइट पे दिया गया है। It's also one of the best environment creation, लेकिन वो python के अंदर एनवायरनमेंट क्रिएट करके बता रहे हैं। जो हमारा तरीकाकार होगा हम उसके अंदर माम्बा या कोंडा को यूज़ करके एनवायरनमेंट बनाएंगे जैसे हमने स्ट्रीमलिट का बनाया था। तो आज के इस प्रोग्राम के अंदर, इस लेक्चर के अंदर मैं आपको पहले इंस्टॉलेशन करके दिखाऊंगा, फिर हम एक मिनी ऐप बनाएंगे, फिर आपको मैं टास्क दूंगा कि आपने एक प्रोफेशनल ऐप उससे डेवलप करनी है, which I am gonna show you at the end of this lecture. इससे क्या होगा, आपकी प्रैक्टिस भी हो जाएगी, आपकी इंस्टॉलेशन भी हो जाएगी और हमें पता चल जाएगा कि आप लोग काम कर पा रहे हैं flask के ऊपर। यहाँ पे ट्यूटोरियल्स के अंदर अगर आप जाएं तो आपके पास पूरे पूरे ट्यूटोरियल्स यहाँ पे पड़े हैं, किस तरीके से आप flask की पूरी की पूरी वेब ऐप बना सकते हैं, लॉगिन कैसे बना सकते हैं, आप किस तरीके से हेलो वर्ल्ड की ऐप बना सकते हैं, बॉडी कैसे बनानी है। आपके पास स्ट्रीमलिट की निस्बत यहाँ पे ज़्यादा कस्टमाइजेशन की ऑप्शंस मौजूद हैं। दैट इज़ वाई आपके पास flask जो है वो बेहतर तरीके से काम करती है as compare to other things. अच्छा, अब हमारे पास यहाँ पे स्टैटिक फाइल्स एंड टेम्पलेट्स पड़े हैं, ब्लॉग के ब्लूप्रिंट पड़े हैं, मेक द प्रोजेक्ट इंस्टॉलेबल पड़ा है, टेस्ट कवरेज है, deploy to production and keep developing. तो आप इस एक लाइब्रेरी को यूज़ करके ये सारे काम कर सकते हैं। और बेसिकली अगर आप देखें, आप इसको प्रोडक्शन लेवल पे भी लेके जा सकते हैं, जो हमारे पास मशीन लर्निंग ऑपरेशंस के uh, जो कोर्स हमारा आने वाला है इंशाल्लाह इसी साल के अंदर, उसमें हम देखेंगे। अब यहाँ पे अगर आप गौर करें, हमारे पास flask जो है ये बहुत ही आला किस्म के तरीके से हम यूज़ कर सकते हैं। यहाँ पे अगर मैं ब्लॉक ब्लूप्रिंट पे क्लिक करूँ तो मेरे पास ब्लॉक की एक जो टेम्पलेट्स हैं वो ओपन हो जाएंगे, टेम्पलेट्स पे क्लिक करूँगा तो मेरे पास सिंपल टेम्पलेट्स ओपन हो जाएंगे। So whenever you want to write something like a blog और some some other things, then you can write in this way, ठीक है, जिसके अंदर आपके पास डिफरेंट किस्म की कोडिंग यूज़ होगी and then you can enroute your app और there are many other things जो इंशाल्लाह हम गाहे बगाहे देखते जाएंगे। इस माह के अंदर, मार्च के अंदर जो हमारा छः माह का कोर्स चल रहा है, हमने इंशाल्लाह ये तकरीबन flask और जेंगो को बेसिक लेवल पे हमने समझना है, ताकि हम अगर इस पे काम करना चाहें, कोई ऐप बनाना चाहें, then we can work on that. तो ये हमारे पास डिफरेंट किस्म के जनाबे वाला ऑलरेडी चीज़ें पड़ी हुई हैं। नाउ द थिंग इज़, ये तो flask के बारे में हो गया, इसकी इंस्टॉलेशन के बारे में देखते हैं, लेकिन दो बेसिक और लाइब्रेरीज हैं जिनके बारे में बात करना बहुत ही ज़रूरी है, because there are many people जिनको uh, उन दो चीज़ों का नहीं पता। ये मेरे पास गूगल एडसेंस खुल गया, इसको मैं यहाँ पे गूगल पे जाता हूँ। गूगल पे जाने के बाद हम यहाँ पे लिखते हैं D J A N G E Django. Django के ऊपर अगर आप क्लिक करेंगे तो ये आपकी जेंगो की, अ, वेबसाइट, अ, लाइब्रेरी ओपन हो जाएगी। और फिर हमारे पास है फास्ट ए पी आई python, ठीक है। तो ये तीन ऐसी बेसिक लाइब्रेरीज हैं which can help you to create your professional web applications, which you can develop a tool and then you can actually upload those tools on your website, या आप अपनी, अ, डिप्लॉयमेंट जो है डिफरेंट तरीके से कर सकते हैं अपनी वेब ऐप्स की। और बेसिकली वेब ऐप्स जब आप डेवलप करते हैं, आप एक रिसर्चर हैं तो वेब ऐप आपको बहुत ज़्यादा फैसिलिटी देती हैं। जब आप कोई भी पेपर पब्लिश करते हैं उसके साथ एक छोटी सी वेब ऐप कर देंगे ना, तो आपके पेपर की साइटेशन बहुत ऊपर जाएगी। आप अगर कोई टूल बना रहे हैं जिसका लोगों को फ़ायदा है एपीआई यूज़ करके, वो भी एक बेसिकली आपको अर्निंग का सोर्स बन सकता है अगर आपकी वेबसाइट मोनेटाइज्ड है। And there are many other things. Tools की वेबसाइट के ऊपर जितनी अर्निंग होती है किसी और वेबसाइट के ऊपर नहीं होती। So that is why in this month इंशाल्लाह we are also going to learn कि कौन-कौन सी चीज़ें हमें हेल्प आउट करते हैं टू अर्न मोर, क्योंकि एट द एंड हमारा मकसद क्या है, to earn more. Let's jump into it. So यहाँ पे ये हमारे पास जेंगो का फ्रेमवर्क है जिसके ऊपर आज हम बात नहीं करने वाले, but just, uh, to show you हमारा जो जेंगो है ये रिडिकुलसली फास्ट है, ठीक है, और ये सिक्योर है, एक्सिल, uh, एक्सीडिंग स्केलेबल है, ठीक है। जेंगो जो है बेसिकली एक ऐसी लाइब्रेरी है और या ऐसा वर्क फ्लो मैं बोलूँगा इसे, जिसकी बेस पे आप प्रोडक्शन रेडी वेब ऐप्स भी बना सकते हैं, वेबसाइट्स भी बना सकते हैं, डेटाबेस भी कनेक्ट कर सकते हैं। There are many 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 other things which you can do with Django. और जेंगो का यही फ़ायदा है कि बहुत ज़्यादा प्रोफेशनल्स इसको यूज़ करते हैं। सेकेंडली आपके पास है फास्ट एपीआई। फास्ट एपीआई क्या है, जैसे नाम से जाहिर है ये थोड़ी सी फास्ट है एज़ कंपेयर टू flask, और इसके भी कुछ फ़ायदे हैं और इसके कुछ नुकसानात भी हैं। जैसे सबसे पहला अगर इसका एडवांटेज देखा जाए तो ये हमारे पास फास्ट है, वेरी हाई परफॉर्मेंस है, ठीक है, और हमारे पास, अ, फास्ट टू कोड है, इसका जो इंटरफेस है, कोडिंग की लैंग्वेज इसके अंदर जो हम यूज़ करते हैं वो बहुत फास्ट है, फ्यूअर बग्स हैं इसके अंदर, इंटुएटिव है, फिर आपके पास ईजी है, शॉर्ट है, रोबस्ट है एंड स्टैंडर्ड बेस्ड है, ठीक है, और आप इसको कंपेटेबल कर सकते हैं विद मैनी अदर थिंग्स। तो फास्ट एपीआई की डॉक्यूमेंटेशन के ऊपर अगर आप जाएंगे तो यहाँ पे वो आ जाएगी, अगर जेंगो की डॉक्यूमेंटेशन पे जाएंगे तो आप जेंगो को भी पढ़ सकते हैं। So I am not gonna, uh, introduce you these two libraries in details for now, लेकिन हम जो बात करेंगे वो बात करने वाले हैं हम अपनी flask के ऊपर। सो flask की आपको समझ आ गई किस लिए यूज़ हम करते हैं। flask को वेब ऐप्स बनाने के लिए हम यूज़ करेंगे और flask को पहले हम सीखेंगे, फिर आहिस्ता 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 स्टेप अप करेंगे और मैं आपको जेंगो की तरफ लेके जाऊंगा। फास्ट एआई आप खुद सीख जाएंगे इंशाल्लाह, क्योंकि आपको इतना बेसिक नॉलेज इंशाल्लाह मैं प्रोवाइड करने वाला हूँ। अगर अभी तक आपने लाइक नहीं किया है स्ट्रीम को तो please go ahead do it. इस वीडियो को लाइक कर दें, शेयर कर दें, सब्सक्राइब कर दें। और यहाँ पे एक छोटी सी सेलिब्रेशन मैं करता हूँ कि आज हम फास्ट एपीआई को स्टार्ट करने वाले हैं। Yes, here you go.